Hello dear students, आज 10th class English से second chapter long walk to freedom को लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन किया जाएगा। तो आप सभी को बहुत सीरियस होकर बहुत अच्छे से इसकी हिंदी जो समरी मैं बताऊंगा उसको ध्यान से सुनना है, समझना है, जिससे आपको चैप्टर का जो वेश है वो समझ में आ जाएगा और क्वेश्चन आंसर बहुत अच्छे से आप लोग याद कर पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। चैप्टर का नाम क्या है? Long walk to freedom. Long walk to freedom का मतलब क्या होता है? आज़ादी के लिए लंबी यात्रा। अभी आज़ादी के लिए लंबी यात्रा किसने की है? ये की है नेल्सन मंडेला ने। तो सबसे पहले देखेंगे बिफोर you read chapter में क्या पढ़ा जाएगा। Apartheid. Apartheid is a political system. ये क्या है? एक शब्द है अपार्थीड। इसका मतलब क्या होता है? ये एक पॉलिटिकल सिस्टम है। पॉलिटिकल सिस्टम कैसा है? That separates people according to their race. जो लोगों को क्या करता है? सेपरेट्स करता है। सेपरेट्स का मतलब होता है अलग करना। किसको अलग कर रहा है? ये पीपल मतलब लोगों को अलग कर रहा है। According to their race. Race का मतलब होता है जाति या समुदाय। तो ये लोगों को जाति या समुदाय के बेस पे अलग अलग करता है। आगे देखेंगे, can you say which of the three countries named below had such a political system until very recently. अब हमें बताना है ये जो तीन ऑप्शन है इनमें से कौन सी कंट्री है, मतलब कौन सा देश है जिसमें ये जो पॉलिटिकल सिस्टम है अपार्थीड ये अभी हाल ही में रहा है या लागू हुआ है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? ये तीन में से जो साउथ अफ्रीका है, यहाँ के हैं नेल्सन मंडेला। तो जो अपार्थीड सिस्टम है वो साउथ अफ्रीका में अभी हाल ही में देखा गया है। आप सेकंड पॉइंट देखेंगे इसका, have you heard of Nelson Mandela. क्या आपने नेल्सन मंडेला के बारे में सुना है? And his African National Congress, और उनकी जो पार्टी है अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस पार्टी, उसके बारे में आपने सुना है या जानते हैं ये। अब इन्होंने क्या किया है? स्पेंड, स्पेंड का मतलब होता है बिताना या खर्च करना। तो इन्होंने क्या किया है? स्पेंड पास्ट में a life time fighting against apartheid. जो अपार्थीड एक सिस्टम है उसके फाइटिंग में मतलब लड़ते हुए क्या किया है इन्होंने? टाइम स्पेंड किया है। लाइफ टाइम मतलब पूरा जीवन बिताया है अपार्थीड के अगेंस्ट मतलब विरुद्ध में लड़ते हुए। तो I hope ये क्लियर हुआ होगा। Mandela had to spend 30 years in prison. Mandela had to spend, अब फिर से स्पेंड आ गया, स्पेंड का मतलब होता है बिताना। तो इन्होंने क्या किया है? 30 ईयर्स मतलब 3 साल प्रिजन में बिताए हैं। प्रिजन का मतलब क्या होता है? जेल। इन्होंने लगभग अपनी उम्र के 30 साल कहाँ पे? जेल में बिताए हैं। फाइनली फिर लास्ट में क्या होता है? Democratic election were held. Democratic election होते हैं कहाँ पे? साउथ अफ्रीका में। वर हेल्ड मतलब रखे गए, होल्ड का मतलब होता है रखना, तो ये हेल्ड क्या उसकी पास्ट फॉर्म हो जाती है। कहाँ पे रखे गए? साउथ अफ्रीका इन 1994, 1994 में साउथ अफ्रीका में डेमोक्रेटिक इलेक्शन रखे गए। And Mandela became first black president of new nation. उस नए राष्ट्र के जो मंडेला थे वो क्या बने? फर्स्ट ब्लैक प्रेसिडेंट बने, मतलब पहले काले राष्ट्रपति नेल्सन मंडेला बने। इससे पहले क्या होता था वहाँ पे? अपार्थीड सिस्टम चलता था और गोरे लोगों का राज रहता था। पहली बार कोई ब्लैक प्रेसिडेंट मतलब काला कोई व्यक्ति है जो प्रेसिडेंट बना है।
अब देखेंगे अपन आगे क्या इस चैप्टर में, बहुत अच्छे से समझाऊंगा, एक एक शब्द को आपको ध्यान से सुनना है, पूरा चैप्टर आपको याद हो जाएगा और बहुत अच्छे से आप इसके क्वेश्चन आंसर को लिख पाएंगे। किसी भी तरह का क्वेश्चन होगा, short type question, long type question या मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, आपका कभी भी गलत नहीं होगा। आपको क्या करना है, बहुत ध्यान से इस वीडियो को देखना है, जो बातें मैं बोल रहा हूँ उनको याद करते जाना। एक बार देखिए, अच्छे से समझ में आएगा। कोई चीज़ मिस हो जाती है तो दोबारा भी देख सकते हैं, फिर आप कभी भी नहीं भूलेंगे। चलिए आगे कंटिन्यू रखेंगे। यहाँ से देखिए, in this extract from his autobiography long walk to freedom, chapter का नाम है लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम, मतलब आज़ादी के लिए लंबी यात्रा। तो इस एक्सट्रैक्ट में क्या है, ये उनकी ऑटोबायोग्राफी है। ऑटोबायोग्राफी का मतलब होता है आत्मकथा, जो व्यक्ति खुद अपने बारे में लिखता है या अपने जीवन के बारे में जो वर्णन करता है उसको ऑटोबायोग्राफी बोलते हैं। Mandela speaks about a historic occasion. इस एक्सट्रैक्ट में, इस चैप्टर में मंडेला किस बारे में बात कर रहे हैं, अपने हिस्टोरिक ओकेशन के बारे में बात कर रहे हैं। The inauguration, inauguration का मतलब क्या होता है, उद्घाटन, किसी चीज़ की शुरुआत करना। Can you guess what the occasion might be, अब क्या आप गेस कर सकते हैं, गेस मतलब अंदाज़ा लगाना, कोई आइडिया लगाना कि what the occasion might be, कौन सा ओकेशन हो सकता है, क्या अवसर हो सकता है जिसके बारे में नेल्सन मंडेला इस चैप्टर में बता रहे हैं। सेकंड, चेक your guess, अपना जो आइडिया है उसको चेक करना है। With this news item from the BBC of 10 May 1994, ये एक न्यूज़ दिया है, यहाँ पे देखेंगे सभी लोग इस बॉक्स में। इस बॉक्स में कुछ न्यूज़ है। जैसे ही अपने यहाँ पे इलेक्शन होता है तो उसकी न्यूज़ नेक्स्ट डे अपन देख लेते हैं कि कौन सी गवर्नमेंट बनी है या बनने वाली है, जैसे उसका रिजल्ट आता है। तो यहाँ पे जब Nelson Mandela first black president बने तो वो न्यूज़ जो है यहाँ पे अपन को देखने को मिलेगी, इसको समझेंगे। इसमें क्या लिखा है, Nelson Mandela has become South Africa's first black president. Nelson Mandela हैं वो क्या बन चुके हैं, फर्स्ट ब्लैक प्रेसिडेंट बन चुके हैं। कहाँ पे, साउथ अफ्रीका में। President after more than 3 centuries. अब देखिए यहाँ पे 3 सेंचुरीज़ के बाद, मतलब सेंचुरीज़ का मतलब होता है 100 और 3 मतलब 300, तो 300 साल के बाद, 300 साल के बाद कोई फर्स्ट ब्लैक प्रेसिडेंट बना है। अभी 300 साल तक क्या रहा, वाइट रूल रहा, मतलब 300 साल तक गोरे लोगों ने राज किया। उसके बाद जो नेल्सन मंडेला हैं वो क्या बने, फर्स्ट ब्लैक प्रेसिडेंट बने। तो I hope यहाँ तक क्लियर होगा सभी को। अब देखेंगे आगे, Mister Mandela's African National Congress ANC, इसको शॉर्ट में बोला है ANC party won 252 of the 400 seats in the first democratic election of South Africa history. तो I hope बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, इसको बहुत अच्छे से सुनेंगे, समझ में आ जाएगा। देखिए 400 सीट में से 252 सीट से इनका जो नेशनल मंडेला का जो पार्टी है, नेशनल कांग्रेस पार्टी, ये विन किया है, मतलब जीता हुआ है। कहाँ पे, साउथ अफ्रीका की हिस्ट्री में। पहली बार साउथ अफ्रीका की हिस्ट्री में कोई ब्लैक प्रेसिडेंट 252 सीट्स के साथ जीता है, ये इसका मतलब है। अब देखेंगे आगे, The inauguration ceremony took place in the Union Buildings amphitheatre. जो इनॉग्रेशन है, जो ये समारोह कर रहे हैं, सेरेमनी का मतलब होता है समारोह, तो ये उद्घाटन समारोह है वो कहाँ पे टुक प्लेस, कहाँ पे जगह ले रहा है, कहाँ पे हो रहा है, यूनियन बिल्डिंग एम्पी थिएटर। ये हो रहा है यूनियन बिल्डिंग एम्पी थिएटर में। कहाँ पे हो रहा है ये क्वेश्चन में आता है, इसको ध्यान रखेंगे कि where was the ceremony took place, जो सेरेमनी है वो कहाँ पे जगह लेती है, तो इसका करेक्ट आंसर है Union Buildings amphitheatre in Pretoria today, मतलब आज प्रिटोरिया में ये उद्घाटन समारोह रखा गया। अब इसको अटेंड कौन कर रहा है, ये आगे लिखा है, attended by politician and dignitaries. कुछ पॉलिटिशियंस हैं, कुछ राजनेता लोग हैं और कुछ डिग्नेटरीज हैं। डिग्नेटरीज वो लोग होते हैं जो देश में ज़्यादा जाने जाते हैं, महान मूर्ति अपन बोल सकते हैं, तो वो लोग इसको अटेंड कर रहे हैं। ये कहाँ से आए हैं, from more than 140 countries, मतलब 140 देशों से भी ज़्यादा देशों से ये लोग आए हुए हैं। कहाँ से, अराउंड the world, विश्व के 140 से ज़्यादा, 140 से अधिक देशों से ये लोग आए हुए हैं। Never never again will this beautiful land experience the oppression at one by another. अब नेवर नेवर बार बार मना किया गया है कि कभी नहीं कभी नहीं, अगेन फिर से, will this beautiful land, ये जो खूबसूरत जगह है, एक्सपीरियंस क्या अनुभव नहीं करेगी। देखिए यहाँ पे नेवर नेवर बोला है, मतलब नहीं करेगी, नेगेटिव हो गया सेंटेंस। ऑपरेशन, ऑपरेशन का मतलब होता है अत्याचार, ऑफ वन बाय अनदर मतलब एक व्यक्ति पे किसी दूसरे व्यक्ति द्वारा अत्याचार किया जाए, ये जो साउथ अफ्रीका की लैंड है, ब्यूटीफुल लैंड जिसे बोला, ये कभी भी बर्दाश्त नहीं करेगी। Said Nelson Mandela in his address. अब जो उन्होंने एड्रेस किया था, एड्रेस का मतलब होता है एक तो पता, एक एड्रेस का मतलब होता है भाषण या स्पीच। तो जो उन्होंने अपना भाषण दिया उसमें उन्होंने ये बोला कि ये जो ब्यूटीफुल लैंड है ये कभी भी एक व्यक्ति का दूसरे व्यक्ति पर अत्याचार होना बर्दाश्त नहीं करेगी। तो I hope यहाँ तक क्लियर होगा सभी को। अब आगे देखते हैं, थोड़ा और है जो बॉक्स में रह गया था, यहाँ पे देखिए जुबलिएंट से, jubilant scene on the streets of Pretoria followed the ceremony with blacks, whites and coloured celebrating together. अब देखिए जुबलिएंट का मतलब होता है खुश, बहुत खुशी वाला सीन है। कहाँ पे है ये, स्ट्रीट्स ऑफ प्रिटोरिया। प्रिटोरिया एक जगह का नाम है, सभी ने सुना होगा, वहाँ की स्ट्रीट में मतलब गलियों में। Followed the ceremony with blacks, whites and coloured celebrating. Black लोग भी हैं, वाइट लोग भी हैं और कलर्ड, और दूसरे व्यक्ति भी अन्य कलर के जिनका थोड़ा सा कम ब्लैक या कम वाइट कलर होगा, वो लोग भी सेलिब्रेट कर रहे हैं इस सेरेमनी को। टुगेदर मतलब एक साथ में। More than 1 lakh South African man, women and children of all race sang and danced with joy. मतलब 1 लाख से भी ज़्यादा लोग, मैन, वुमेन महिलाएं, एंड चिल्ड्रन और बच्चे भी क्या कर रहे हैं, ऑफ ऑल रेस मतलब हर एक जाति के हैं, अलग अलग वर्ण के हैं, वो क्या कर रहे हैं, सैंग गाने गा रहे हैं, एंड डांस विथ जॉय और खुशी के साथ नाच रहे हैं, मतलब एंजॉय कर रहे हैं। तो अब यहाँ पे सभी को समझ में आया होगा इस चैप्टर में क्या है। पहले अपार्थाइड सिस्टम था, लोगों के साथ भेदभाव होता था, लेकिन first black president Nelson Mandela के बनने के बाद, पहले काले प्रधानमंत्री और सॉरी राष्ट्रपति जो नेल्सन मंडेला हैं उनके बनने के बाद यहाँ पे सभी जाति के या सभी समुदायों के या सभी कलर के लोगों के साथ सभी कलर के लोग एंजॉय कर पा रहे हैं, सभी के साथ समान व्यवहार होने लगा है। ये सारी बातें इस चैप्टर में पढ़ेंगे। चलिए अब थोड़ा और है आगे।
अच्छा बॉक्स हो गया है, चलिए अभी एक्टिविटी छोड़ देंगे यहाँ से। अब चैप्टर यहाँ से शुरू होगा। 10th मई, यहाँ से ध्यान से सुनना है, बहुत अच्छे समझ में आएगा आप सभी को और याद भी रहेगा। सारे जो क्वेश्चन हैं वो इसी चैप्टर में जो अपन पढ़ेंगे आपको यहीं पे याद हो जाएंगे कि किस क्वेश्चन में क्या पूछा गया है और कैसे उसको आंसर करना है। देखिए पहली लाइन जो है यहीं से क्वेश्चन बन जाएगा आपका। 10th May dawned bright and clear. जो 10th मई था वो क्या था, ब्राइट एकदम एंड क्लियर, एकदम साफ और ब्राइट था। ब्राइट का मतलब सभी समझते हैं उज्ज्वल। For the past few days I had been pleasantly besieged by dignitaries. Besieged का मतलब ये देखिए यहाँ पे साइड में लिखा है सराउंडेड, मतलब घेरा। तो पिछले कुछ दिनों से मैं कुछ लोगों के बीच में था, कुछ लोग मेरे सराउंडेड थे, मतलब चारों ओर थे। कैसे लोग थे वो, डिग्नेटरीज। अभी मैंने बताया था डिग्नेटरीज का मतलब होता है महान मूर्तियाँ। The world leaders और कुछ विश्व के दूसरे नेता, who were coming to pay their respect, जो किस लिए आ रहे थे, पे their respect, अपनी इज्जत देने के लिए आ रहे थे। बिफोर the inauguration, जो इनॉग्रेशन ये रखना है उस इनॉग्रेशन के पहले। The inauguration would be the largest gathering, इनका जो इनॉग्रेशन था वो क्या था, एक लार्जेस्ट गैदरिंग था, मतलब बहुत ज़्यादा लोग उसमें इकट्ठे होने वाले थे। Ever of international leaders on South African soil, South Africa की सोल में, मिट्टी में बहुत सारे लोग, बहुत इंटरनेशनल लीडर्स मतलब देश के जो अंतर्राष्ट्रीय नेता लोग थे सभी इकट्ठे होने वाले थे। ये इसका मीन्स है यहाँ तक। तो I hope clear होगा। अब आगे देखेंगे यहाँ पे क्वेश्चन क्या बनता है, मैं बताने वाला था, चलिए आगे यहाँ पे समझ में आ जाएगा। The ceremony took place in the lovely sandstone amphitheatre formed by the Union Buildings. देखिए ऊपर से मैंने क्या पढ़ा अभी, the ceremony took place, ये क्वेश्चन आता है सेरेमनी कहाँ पे रखी गई थी, तो in sandstone amphitheatre formed by the Union Building. एक तरह की बिल्डिंग है कहाँ पे, प्रिटोरिया में। ये एक तरह की बिल्डिंग है प्रिटोरिया में, यूनियन बिल्डिंग है, जहाँ पे ये सेरेमनी रखी गई थी, जहाँ पे ये समारोह हुआ था। For decades this had been the seat of white supremacy. अब आगे देखिए, फॉर डिकेड्स मतलब दशकों के लिए, this had been the seat of white supremacy, ये क्या थी, वाइट सुप्रीमेसी थी, मतलब गोरे लोगों का शासन में थी। And now it was the, और अब क्या है, it was the site of rainbow gathering of different colours, मतलब अलग अलग लोगों के, अलग अलग कलर के लोगों की गैदरिंग थी, यहाँ पे भीड़ थी। And nation for the installation of South Africa's first democratic non racial government. अब ये क्या थी, नॉन रेशियल गवर्नमेंट थी, मतलब इसमें किसी एक जाति या संप्रदाय की बात नहीं होती थी। ये जो गवर्नमेंट बनी है नई गवर्नमेंट, ये सभी के लिए थी। यहाँ पे क्वेश्चन यही बनता है कि जो सेरेमनी थी वो कहाँ पे टुक प्लेस किया है, तो अपन याद रखना है lovely sandstone amphitheatre Union Building, ये चार वर्ड याद रख लेंगे, यहाँ से आप क्वेश्चन को बहुत अच्छे से फॉर्म करके लिख पाएंगे। अब देखिए सेकंड क्वेश्चन यहाँ से बनता है। On that lovely day On that lovely day I was accompanied by my daughter Zenani. ये लाइन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यहाँ से सेम टू सेम लाइन को याद रखेंगे। ऑन that lovely day, अब देखिए हमने देखा सेरेमनी कब मानी गई है, कब मना रहे हैं ये लोग सेरेमनी को, समारोह को, 10 मई को, 10 मई को। तो 10 मई को ये क्या बोलेंगे, ऑटम डे बोलेंगे, शरद दिवस के रूप में मनाएंगे, ठीक है। तो on that lovely autumn day I was accompanied by my daughter Zenani. I कौन है यहाँ पे, नेल्सन मंडेला है, जिसको अकम्पेंड मतलब साथ दिया गया। इनका साथ किसने दिया, बाय my daughter, इनकी खुद की डॉटर जिसका नाम है जिनानी, जिनानी ने साथ दिया। तो क्वेश्चन ये भी आता है कि what was the name of Nelson Mandela's daughter, Nelson Mandela की डॉटर का नाम क्या था, तो यहाँ से जिनानी सभी को याद रखना है। ऑन the podium, podium पर Mister de Klerk was first sworn. देखिए Mister de Klerk was first sworn in as second deputy president. Second deputy president कौन थे, मिस्टर डी क्लर्क, जिन्होंने क्या किया, स्वर्ण मतलब शपथ ली। Then उसके बाद ये पिक्चर देखिए सभी लोग, ये कौन है, नेल्सन मंडेला है। Then Thabo Mbeki was sworn in the first deputy president. अभी हमने देखा डी क्लर्क कौन थे, सेकंड डिप्टी प्रेसिडेंट थे, और थाबो म्बेकी ये सेकंड नाम है, ये कौन है, फर्स्ट डिप्टी प्रेसिडेंट है। इन्होंने स्वर्ण किया, स्वर्ण का मतलब होता है शपथ लेना, मतलब दोनों व्यक्तियों के नाम याद रखेंगे। पहला व्यक्ति कौन था, डी क्लर्क, सेकंड व्यक्ति कौन है, थाबो म्बेकी। ये दोनों क्या हैं, फर्स्ट और सेकंड डिप्टी प्रेसिडेंट हैं। मेन प्रेसिडेंट कौन है हमारे, मेन प्रेसिडेंट हमारे नेल्सन मंडेला। तो अभी तक क्या हुआ, दो लोगों ने शपथ लिया। When it was my turn, फिर जब मेरा टर्न आया, I pledged to obey and uphold the constitution. अब ये क्या कह रहे हैं, obey and uphold the constitution. जो कॉन्स्टिट्यूशन होता है, संविधान, जो नियम होते हैं अपने देश के, उनको ओबे करेंगे, उनका पालन करेंगे, एंड अपहोल्ड और आगे कंटिन्यू रखेंगे। To devote my self, devote का मतलब होता है, वैसे तो डेवोटी भक्त भी होता है, डेवोट मतलब होता है समर्पण, तो ये खुद को समर्पण कर देंगे। To well being of the republic and its people. अब यहाँ पे ध्यान से देखेंगे, यहाँ से भी क्वेश्चन आते हैं, ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन भी आते हैं। तो अब नेल्सन मंडेला ने क्या शपथ ली है, जब इनका टर्न आया तो इन्होंने शपथ ली कि मैं कॉन्स्टिट्यूशन के लिए एकदम लॉयल रहूँगा, मतलब ईमानदार रहूँगा, खुद को उसके अधीन रखूँगा, जो भी उसके नियम होंगे उनको ओबे करूँगा, उनका पालन करूँगा, अपहोल्ड आगे रखूँगा और डेवोट my self खुद को समर्पित रखूँगा। किस चीज़ के लिए, to well being of the republic and its people. जो हमारा रिपब्लिक है, जो नेशन है, राष्ट्र है, और it's people, और जो यहाँ के लोग हैं उनके वेलबींग के लिए, उनकी अच्छाई के लिए खुद को एकदम समर्पित रखूँगा, ऐसा कहना है। अब आगे समझेंगे। To the assembled guests and the watching world I said, जो भी लोग वहाँ पे आए थे, इकट्ठे हुए थे, असेंबल्ड का मतलब होता है इकट्ठे होना, गेस्ट्स, कुछ गेस्ट थे, मेहमान, एंड वॉचिंग वर्ल्ड, और जो देखने वाली दुनिया थी, I said, उनसे ये क्या कह रहे हैं, I said मतलब मैंने कहा। अब यहाँ से देखेंगे ये क्या कहना है, आगे इनका जो भाषण होगा, लेक्चर, वो क्या है।
Today all of us do by our presence here. आज हम सभी लोग अपनी प्रेजेंस, प्रेजेंस का मतलब होता है उपस्थिति, यहाँ पे हेयर मतलब यहाँ, यहाँ पर हम सबकी उपस्थिति। Confer glory and hope to new born liberty. Liberty का मतलब होता है आज़ादी, न्यू बॉर्न मतलब नई जन्मे। अब यहाँ पे जो हमारा सभी का प्रेजेंस है, उपस्थिति है, वो किस लिए है? न्यू बॉर्न लिबर्टी के लिए, मतलब जो नई आज़ादी हमें मिली है उसके लिए हम सभी यहाँ पे एकत्रित हुए हैं। Out of the experience of an extraordinary human disaster that lasted too long. इस लाइन को समझेंगे। आउट ऑफ the experience मतलब पहले इनको क्या एक्सपीरियंस था, of the an extraordinary human disaster. Disaster का मतलब होता है आपदा। एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ह्यूमन डिजास्टर था, मतलब बहुत ज़्यादा बड़ी मानव आपदा थी इन लोगों के पास कि इन लोगों को ब्लैक होने की वजह से गोरे लोगों के अत्याचार सहन करने पड़ते थे, इनको कोई रिस्पेक्ट नहीं मिलती थी। अब ये उस एक्सपीरियंस के बाद न्यू बॉर्न लिबर्टी को सेलिब्रेट करने के लिए एकत्रित हुए हैं। ये जो ह्यूमन डिजास्टर था ये लास्टेड टू लॉन्ग, मतलब बहुत ज़्यादा दिनों बाद, बहुत ज़्यादा समय बाद ये लास्ट हुआ। अब आगे देखेंगे, must be born a society of which all humanity will be proud. अब इनका कहना है must be born a society, एक ऐसी सोसाइटी जन्म लेगी, of which all humanity will be proud, जिस पर पूरी ह्यूमैनिटी, पूरी मानव जाति प्राउड करेगी, गर्व करेगी। बी हम who were outlaws not so long ago have today been given the rare privilege to be host to the nation of the world on our own soil. We thank all of our distinguished international guests for having come to take positions with the people of our country of what is after all. अब इस तरीके से अपने लेक्चर को कंटिन्यू रखते हैं। जो भी इंटरनेशनल लीडर्स हैं, जो गेस्ट्स हैं, जो मेहमान लोग आए हैं, इन सभी को रिस्पेक्ट देते हैं, सभी को thanks बोलते हैं। ये सब मतलब इन सबको संबोधित करते हैं अपने स्पीच में जो लोग यहाँ पे आए हैं। Having come to take procession मतलब इस समारोह में भाग लेते हैं, इन सभी को एड्रेस करते हैं। People of our country of what after all a common victory for justice, for peace, for human dignity. इन्होंने किस किस चीज़ पे जीत किया है? विक्ट्री का मतलब होता है जीत, जस्टिस न्याय पे, पीस शांति, एंड फॉर ह्यूमन डिग्निटी, और जो मानव की डिग्निटी होती है, एक मतलब अपन बोल सकते हैं उसको खुद की सेल्फ रिस्पेक्ट, इसी को अपन डिग्निटी बोल सकते हैं। तो इन सब पे इसकी जीत हुई है, ये कहने का मतलब है। यहाँ तक सभी को क्लियर होगा। चलिए आगे देखते हैं। We have at least achieved our political emancipation. अब देखिए, we have at least मतलब कम से कम, अचीव्ड क्या अचीव किया है इन्होंने? पॉलिटिकल एमेंसिपेशन, मतलब अब हम कम से कम अपनी जो आज़ादी है उसको अचीव कर पाए, प्राप्त कर पाए। एमेंसिपेशन का मतलब देखिए यहाँ पे लिखा है फ्रीडम फ्रॉम Freedom from restriction, restriction का मतलब होता है बाधाएं, किसी तरह की बाधाएं। तो अब जो बंधन थे, जो बाधाएं थी पहले, उनसे अब इनको आज़ादी मिल चुकी है। We pledged ourselves to liberate all our people, we pledged ourselves to liberate all our people from the continuing bondage of poverty. ये देखिए, ये सारे शब्द याद रखना है, poverty, deprivation, suffering, gender and other discrimination. अब इनका क्या मतलब है कहने का, pledged ourselves to liberate all people, liberate मतलब आज़ाद करना, ऑल our people मतलब हमारे सभी लोगों को आज़ाद करेंगे। कहाँ से? From the continuing bondage of poverty, जो पॉवर्टी गरीबी का बंधन है, बॉन्डेज है। डिप्राइवेशन, डिप्राइवेशन होता है किसी के साथ अत्याचार करना या सफरिंग, कोई जो व्यक्ति पीड़ित है किसी चीज़ से, भेदभाव से पीड़ित है, ग्रसित है, परेशान है, तो उन सारी चीज़ों से ये क्या करेंगे, हमारे लोगों को आज़ाद करेंगे। कोई जेंडर इक्वलिटी से परेशान है, एंड अदर डिस्क्रिमिनेशन, और कोई अन्य प्रकार का जो भेदभाव लोगों के साथ किया जा रहा है उससे हम उन लोगों को आज़ाद करेंगे। ये इसका सेंस था यहाँ तक। चलिए आगे समझेंगे फिर से। Never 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 and never again shall it be that this beautiful land will again experience the oppression of one by another. मतलब अब फिर कभी हमारी जो ब्यूटीफुल लैंड है, साउथ अफ्रीका की जो भूमि है, वो एक व्यक्ति का दूसरे व्यक्ति पर अत्याचार बर्दाश्त नहीं करेगी। The sun shall never set on, जो सूर्य है वो कभी नहीं सेट ऑन होगा, मतलब डूबेगा। So glorious a human achievement, जो इतना ग्लोरियस अचीवमेंट हमने किया है, जो हमने आज़ादी प्राप्त की है, इसका सूर्य अब कभी अस्त नहीं होगा। तो I hope यहाँ तक सभी को बहुत अच्छे से समझ में आया होगा नेल्सन मंडेला ने अपनी स्पीच में क्या बोला। अब ये कुछ क्वेश्चन आंसर हैं। अच्छा, यहाँ पे एक लाइन और मिस कर दिए, चलिए ये लाइन देखिए, यहाँ पे इनका स्पीच जो है वो एंड हो जाता है। कहाँ पे? ये लाइन बोलने के बाद, let freedom reign God bless Africa, Africa के लिए बोल देती हैं गॉड ब्लेस अफ्रीका, और जो अपना स्पीच चल रहा था लेक्चर वो फिनिश हो जाता है। इसके बाद ये कुछ क्वेश्चन है जो अपन बाद में समझेंगे। अब आगे स्टोरी को कंटिन्यू रखेंगे। यहाँ से देखिए, courage, wisdom and generosity that there like many never be none again, perhaps it requires such depth of oppression. पहले इसको एक साथ पूरा पढ़ लीजिए, फिर हिंदी बताता हूँ इसका। करेज साहस, विजडम बुद्धिमानी, एंड जेनरसिटी उदारता, एक एक वर्ड का बताऊंगा, आराम से ध्यान से सुनिए। That there like may never be none again, perhaps it requires such depth of oppression to create such heights of character. My country is rich in the minerals and gems that lie beneath its soil, but I have always Known that its greatest wealth is its people. अब यहाँ पे बहुत अच्छी बात बोली है इन्होंने, इसको याद रखना है। इनका कहने का मतलब ये है कि जो मेरी कंट्री है, मेरा जो देश है, ये काय काय चीज़ों से रिच है। रिच का मतलब अमीर, माइनरल से अमीर है, माइनरल्स का मतलब होता है खनिज पदार्थ, खनिज संपदा से अमीर है, जेम्स से अमीर है, बीनीथ it's soul जो इसकी मिट्टी के नीचे दबे हुए हैं। बट लेकिन I have always known that its greatest wealth is its people. ये बात एग्जाम में आई है। ग्रेटेस्ट वेल्थ क्या है? It's people, यहाँ के जो लोग हैं वही इनके लिए ग्रेटेस्ट वेल्थ है। Finer and truer than the purest diamonds, finer सबसे उत्तम, एंड ट्रूअर बिल्कुल सही, प्योरेस्ट सबसे शुद्ध, डायमंड मतलब हीरे। तो उनका कहने का मतलब ये है कि जो हमारा देश है साउथ अफ्रीका, यहाँ पे माइनरल्स भी हैं, खनिज संपदा भी हैं, जेम्स भी हैं इस मिट्टी के नीचे, लेकिन फिर भी इसकी जो ग्रेटेस्ट वेल्थ है, सबसे अच्छी संपत्ति है, वो क्या है? It's people, यहाँ के लोग। यहाँ के लोग क्या हैं? फाइनर हैं, सर्वोत्तम हैं, ट्रूअर हैं, सच्चे हैं, एंड प्योरेस्ट डायमंड और बिल्कुल शुद्ध डायमंड हीरे हैं। तो नेल्सन मंडेला ने यहाँ के जो पीपल हैं उनको सबसे ज़्यादा प्रायोरिटी दी है, ये बात याद रखेंगे। आगे कंटिन्यू रखेंगे। It is from these comrades in the struggle that I learn the meaning of courage. अब कॉमरेड्स का मतलब होता है साथी, तो ये उन साथियों से in the struggle that I learn the meaning of courage, जिनसे मैंने मीनिंग ऑफ करेज मतलब करेज का मतलब सीखा। करेज का मतलब क्या है? टाइम एंड अगेन, समय और फिर दोबारा। I have seen man and women, मैंने लोगों को और महिलाओं को रिस्क एंड गिव, रिस्क लेते देखा, एंड गिव their lives और अपने जीवन देते देखा, फॉर एन आइडिया, एक आइडिया के लिए। I have seen man stand up to attacks and torture without breaking, मैंने लोगों को अटैक्स करते विदाउट ब्रेकिंग, बिना ब्रेक के, और टॉर्चर होते हुए देखा। Showing a strength and resilience that defies the imagination, जो एक किसी इमेजिनेशन को डिफाई करे। I learn that courage was not the absence of fear. I learn मैंने सीखा, क्या सीखा? That courage was not absence of fear, जो करेज है, साहस है, वो क्या है? एब्सेंस ऑफ फियर, ऐसा नहीं है जहाँ पे डर नहीं है वो व्यक्ति साहसी है। But the triumph over it, लेकिन करेज क्या है? But the triumph over it, मतलब जहाँ पे डर है, जहाँ पे फियर है, वो ट्रम्फ का मतलब होता है जीत, तो उसके ऊपर जीत। मतलब नेल्सन मंडेला का कहना ये है, I learn that courage was not the absence of fear, मतलब डर वो नहीं है जो साहस वो नहीं है जो कोई व्यक्ति कहे कि मैं डरता नहीं, साहस वो है जो कोई व्यक्ति डर के ऊपर जीत पाले। अकॉर्डिंग टू नेल्सन मंडेला साहस क्या है? साहस वो है जो डर के ऊपर जीत पाले। तो ट्रम्फ ओवर it ये क्वेश्चन में भी आता है। क्वेश्चन में आएगा what is the courage mean to Mandela, Nelson Mandela के हिसाब से करेज क्या है? तो आंसर करेंगे according to Mandela courage means victory over fear, जो फियर है, जो डर है, उसके ऊपर जीत क्या है? करेज है, साहस है। चलिए आगे देखते हैं।
The brave man is not he who does not feel afraid. Brave man वो नहीं है, बहादुर व्यक्ति वो नहीं है, who does not feel afraid, जो कभी डर को महसूस नहीं करता। But he who conquers that fear, लेकिन वो है जो उस डर को, उस फियर को कॉन्क्वर्स कर ले, मतलब जीत ले। No one is born hating another person. देखिए यहाँ पे बहुत अच्छी बात लिखी है, no one is born hating another person, कोई भी व्यक्ति ऐसा जन्म नहीं लिया जो दूसरे व्यक्ति से हेट करे, नफरत करता ही रहे। Person because of the colour of his skin. अब इस चैप्टर में हमने देखा, इस चैप्टर में पहले क्या था, अपार्थाइड था, लोग एक दूसरे से उनके जाति या कलर के बेस पे नफरत करते थे। तो नेल्सन मंडेला का कहना यह है कि कोई भी व्यक्ति शुरू से ही किसी से नफरत करते हुए पैदा नहीं होता। किस वजह से नफरत? Their colour of his skin, जो उसकी स्किन का कलर है, जैसे कि कोई काला है या कोई गोरा, उससे नफरत करने वाले लोग ही पैदा नहीं होते। और his background, या फिर उनका जो बैकग्राउंड है उससे कोई नफरत करे तो ऐसे लोग पैदा नहीं होते। और his religion, उसका धर्म क्या है। People must learn to hate, जो पीपल हैं, जो लोग हैं, उनको हेट करना मतलब नफरत करना सिखाया जाता है। लर्न मतलब सिखाना या सीखना, तो लोग नफरत करना सीखते हैं। If they can learn to hate, यदि वो नफरत करना सीख सकते हैं, they can be taught to love, they can be taught to love. ये सेंटेंस जो है हमारा ये पैसिव वॉइस में है, इसका मतलब है कि उन्हें प्यार करना भी सिखाया जा सकता है। मतलब यदि कोई व्यक्ति नफरत करना सीखता है तो उसे प्यार करना भी सिखाया जा सकता है। फॉर लव, क्योंकि लव क्या होता है, प्यार, कम्स मोर नेचुरली, ये मोर नेचुरली मतलब ज़्यादा स्वाभाविक ही, टू the human heart, जो व्यक्ति का ह्यूमन हार्ट होता है, मानव हृदय, उसमें नेचुरली ही स्वाभाविक ही आ जाता है। Then its opposite, then is its opposite मतलब जो इसका अपोजिट है हेट, उसकी तुलना में जो लव है वो नेचुरली आ जाता है। हेट करने के लिए तो सिखाया जाएगा, बार बार कुछ बोला जाएगा तब हेट होगी, लेकिन जो लव है वो नेचुरली हो जाता है। Even in the grimmest times in prison, even in the grimmest time in prison, जो जेल में इनका ग्रिमेस्ट टाइम था। When my comrades, comrades का मतलब होता है साथी, जब इनके कॉमरेड्स मतलब साथी लोग, एंड I वर, और ये खुद, पुश्ड टू our limits, अपनी जो लिमिट्स हैं उन पर दबाव डाला, पुश्ड थे, दबाव डाला गया था। I would see a glimmer of humanity, तब यहाँ पे उन्होंने एक ग्लिमर ऑफ ह्यूमैनिटी देखी, मतलब मानवता की एक झलक देखी। In one of the guards, कहाँ पे देखी, एक गार्ड्स में देखी। Perhaps just for a second, शायद कुछ ही सेकंड के लिए, but it was enough to reassure me and keep me going, लेकिन भले ही कुछ सेकंड के लिए थी, लेकिन इसने मुझे कीप गोइंग मतलब आगे कंटिन्यू रखा उस छोटी सी ही झलक ने। ये झलक काई की थी, ये जो ग्लिमर इन्होंने देखा वो क्या था, आगे समझेंगे। मैंस गुडनेस, किसी व्यक्ति की अच्छाई, is a flame, flame का मतलब होता है ज्वाला, is a flame that can be hidden but never extinguished, मतलब मनुष्य की जो अच्छाई है वो क्या है, फ्लेम है। फ्लेम जो कि हिडन मतलब छुप सकती है, बट नेवर एक्सटिंग्विश्ड, एक्सटिंग्विश्ड का मतलब होता है बुझाना, लेकिन बुझ कभी नहीं सकती। मतलब किसी व्यक्ति की अच्छाई जो होगी, गुडनेस, वो कुछ समय के लिए छिप जाए, ना दिखे, पता ना चले, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो बुझ जाए हमेशा के लिए।
यस, आगे कंटिन्यू रखेंगे स्टोरी को। In life every man has twin obligation. अब यहाँ से नेल्सन मंडेला बोलना चाहते हैं कि इन लाइफ, जीवन में, एवरी मैन प्रत्येक व्यक्ति के पास हैज़ ट्विन ऑब्लिगेशन, दो ऑब्लिगेशन होते हैं। ऑब्लिगेशन का मतलब होता है दायित्व। ऑब्लिगेशन टू his family, एक तो दायित्व रहेगा फैमिली के लिए, टू his parents, जो उसके पेरेंट्स हैं उनके लिए, टू his wife, wife के लिए, एंड चिल्ड्रन। ऑब्लिगेशन का मतलब क्या होता है? दायित्व। तो नेल्सन मंडेला के हिसाब से जो ऑब्लिगेशन रहेंगे वो किस किस के लिए रहेंगे? Family, parents and children. And he has an obligation to his people, और एक ऑब्लिगेशन रहेगा उसके पीपल यानी लोगों के लिए, his community, his country, in a civil and human. आगे देखेंगे, मतलब दो ऑब्लिगेशन है, दो दायित्व हैं, एक फैमिली के लिए, पेरेंट्स और बच्चों के लिए। सेकंड ऑब्लिगेशन है वो his people, उसके लोगों के लिए, कम्युनिटी एंड कंट्री के लिए। In a civil and human society each man is able to fulfil those obligation. अब नेल्सन मंडेला बोल रहे हैं कि इस ह्यूमन सोसाइटी में, मानव जाति में या मानव समाज में, ईच मैन, हर व्यक्ति के पास, each man able to fulfil those obligation, हर व्यक्ति उस ऑब्लिगेशन को फुलफिल करने के लिए एबल है, मतलब योग्य है, according to his own inclination and abilities. But in a country like South Africa it was almost impossible for a man of my birth and colour to fulfil both of those obligation. In South Africa मतलब साउथ अफ्रीका में मेरे जैसे व्यक्ति के लिए वो ऑब्लिगेशन फुलफिल करना थोड़ा सा डिफ़िकल्ट था, थोड़ा सा इम्पॉसिबल था। In South Africa a man of colour who attempted to live as a human being was punished and isolated. South Africa में कोई भी मेरे जैसे कलर का व्यक्ति जो ह्यूमन बीइंग के लिए या कलर के बेस पे उसको अटेम्प्ट करता तो उसको क्या किया जाता था? पनिश्ड किया जाता था या फिर आइसोलेटेड, अलग कर दिया जाता। In South Africa a man who tried to fulfil his duty, in South Africa a man who tried to fulfil his duty, एक व्यक्ति साउथ अफ्रीका में यदि अपनी ड्यूटी को फुलफिल करने का ट्राई करता, his pupil was inevitably, inevitably का मीन्स यहाँ पे लिखा है unavoidably, ripped from his finally and his home and was forced to live a life apart. तो उसको वहाँ के लोग अलग जीवन जीने के लिए फोर्स करते।
A twilight existence of secrecy and rebellion. I did not know in the beginning choose a place my people above my family, but in attempting to serve my people, I found that I was prevented from fulfilling my obligations as a son, a brother and father and husband. अब यहाँ पे नेल्सन मंडेला बोल रहे हैं कि मेरे जो ऑब्लिगेशन थे वो मैंने कैसे फुलफिल किए, एज अ सन बेटे के लिए, बेटे या ब्रदर भाई के तौर पर, एंड फादर और हस्बैंड एक पिता और पति के रूप में मैंने अपने जो ऑब्लिगेशन थे वो फुलफिल किए। I was not born with a hunger to be free. अब यहाँ पे नेल्सन मंडेला बोल रहे हैं I was not born to be hunger with a hunger to be free, मतलब मेरा जन्म ही फ्रीडम की भूख के साथ नहीं हुआ। I was born free, मैं तो फ्री ही पैदा हुआ था। Free in every way, free कैसे, हर तरीके से, एवरी वे में हर तरीके से फ्री थे। That I could note, जो ये जान सकते थे। Free to run in the fields, fields में रन करने के लिए free. Near my mother's hut, जो इनकी माँ की हट्स के पास फील्ड थे उनमें घूमने के लिए फ्री थे। फ्री टू स्विम, तैरने के लिए फ्री थे। इन अ क्लियर स्ट्रीम, साफ धारा में तैरने के लिए फ्री थे। That ran through my village, जो मेरे गांव के विलेज के पास से निकलती। आगे देखेंगे। Free to roast meals under the stars and ride the broad backs of slow moving bulls. As long as I obeyed my father and abided by the customs of my tribe, I was not troubled by the laws of man or God. अब नेल्सन मंडेला बोल रहे हैं एज लॉन्ग एज, जहाँ तक आई ओबेड my father, मैंने अपने फादर को ओबे किया, I abided by the custom of my tribe, I was not trouble by the laws of man or God, तो मुझे किसी तरह की कोई प्रॉब्लम कोई ट्रबल नहीं आई बाय the laws, नियम के हिसाब से, कौन से नियम, मैन और गॉड, भगवान या व्यक्तियों के नियम से मुझे कोई ट्रबल नहीं रही। It was only when I began to learn that my childhood freedom was an illusion. It was only when, यही वो समय था, when I began to learn, जब मैंने सीखना शुरू किया, my boyhood, मेरा जो बचपन था, फ्रीडम वाज अ इल्यूशन, मेरे बचपन की जो फ्रीडम थी, छोटे समय की आज़ादी थी, वो क्या थी, इल्यूजन थी, एक भ्रम था। When I discovered, जब मुझे पता चला या मैंने डिस्कवर किया, as a young man that my freedom had already been taken, कि जब मैं यंग मैन रहा उस समय मेरी जो फ्रीडम थी वो ऑलरेडी हैड बीन टेकन, पहले ही ली जा चुकी थी। फ्रॉम मी मतलब मेरे से मेरी फ्रीडम पहले ही ली जा चुकी थी, यहाँ तक हुआ है।
That I began to hunger for it. At first as a student I wanted freedom only for myself. जब मैं स्टूडेंट था तब मैं सिर्फ फ्रीडम मेरे खुद के लिए चाहता था। The transitory freedoms of being able to stay out at night, मतलब ऐसी फ्रीडम जिसमें मैं स्टे आउट एट नाइट, रात में अकेला बाहर रह पाऊँ, उसकी फ्रीडम, उसकी आज़ादी। और आगे देखेंगे, read what I pleased and go where I choose, वो चीज़ें रीड करने के लिए, वो चीज़ें पढ़ने के लिए जो मुझे खुशी दें, and go where I choose, और जहाँ मैं चाहूँ वहाँ पे जाऊँ, उस चीज़ के लिए free. Later as a young man in Johannesburg I yearn for the basic and honourable freedom of achieving my potential, of earning my keep, of marrying and having a family, the freedom not be obstructed in a lawful life. अब यहाँ पे उन्होंने बचपन की फ्रीडम की बात की है कि बचपन में मैं किन किन चीज़ों की फ्रीडम चाहता था। But then I slowly saw that not only was I not free but my brothers and sisters were not free. अब ये खुद को रिमेंबर करता है पास्ट को कि बचपन में सिर्फ मैं ही फ्री नहीं था, but my brother and sister were not free, लेकिन जो मेरे ब्रदर और सिस्टर थे वो भी फ्री नहीं थे। I saw that, मैंने देखा कि it was not just my freedom, ये सिर्फ मेरी ही फ्रीडम नहीं थी, that was curtailed, जो ले ली गई थी या छीन ली गई थी, but the freedom of everyone, ये फ्रीडम थी हर एक व्यक्ति की, आज़ादी हर एक व्यक्ति की थी। Who looked like I did, जो मेरी तरह करने वाले व्यक्ति थे। That is when I join the African National Congress, इसलिए इन्होंने अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस को ज्वाइन किया। And that is when the hunger for my own freedom became the greater hunger for the freedom of my people. यहाँ पे ये सेंटेंस फिनिश हुआ है। तो वहीं से क्या हुआ कि जो मेरे अकेले की फ्रीडम थी वो अब मेरे सारे लोगों की फ्रीडम बन चुकी। It was this desire, यही से डिज़ायर थी for the freedom of my people, मेरे लोगों की फ्रीडम, आज़ादी के लिए, to live their life with dignity and self respect, that animated my life, जिसने मेरी लाइफ को भी एनिमेटेड किया। That transformed a frightened young man into a bold one. अब इसने क्या किया, इस फ्रीडम की भूख ने, हंगर ने एक फ्राइटेंड यंग मैन को, डरने वाले छोटे से यंग मैन को बोल्ड मैन बना दिया, बोल्ड वन बना दिया, एक बहादुर व्यक्ति बना दिया। That drove a law abiding attorney to become a criminal, यहाँ से फिर ये that turned a family loving husband into a man without a home, एक फैमिली लविंग हस्बैंड को एक ऐसा व्यक्ति बना दिया जिसके पास घर भी नहीं हो, बिना घर का बेघर व्यक्ति बना दिया। That forced a life loving man to live like a monk, फिर वो व्यक्ति एक मंक, एक साधु की तरह रहने के लिए विवश हो गया।
चलिए चैप्टर थोड़ा सा लॉन्ग है इसलिए थोड़ा सा जल्दी कर रहे हैं, यदि कुछ वर्ड मिस हो जाते हैं तो वरी ना करें, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो सारे पॉइंट्स अपन कवर करेंगे, जो चैप्टर में आते हैं, जो क्वेश्चन आंसर में आते हैं, वो सारी चीज़ें आपके लिए एक्सप्लेन की जाएंगी। यदि कोई लाइन या कोई वर्ड मिस हो जाता है तो उसको इग्नोर करें, बाकी चैप्टर को ध्यान से समझें। यस, कहाँ पे थे, यहाँ से देखेंगे। I am no more virtuous or self sacrificing than the next man, but I found that I could not even enjoy the poor and limited freedom I was allowed when I knew my people were not free. जब मेरे ही लोग फ्री नहीं हैं तो मैं उस फ्रीडम को, उस आज़ादी को एंजॉय नहीं कर सकता। Freedom is indivisible. Freedom क्या है? इनविजिबल है, इंडिविजुअल है। प्रत्येक व्यक्ति की अपनी अपनी फ्रीडम होती है, आज़ादी। The chains on any one of my people were the chains on all of them. The chains on all of my people were the chains of me. मतलब जो मेरी आज़ादी है वही मेरे लोगों के ऊपर डिपेंड करती है और जो लोगों की आज़ादी है वही मेरी आज़ादी है। I knew that the oppressor must be liberated just as surely as the oppressed. अब मैं जानता था कि जैसे ऑपरेसर है, जो अत्याचार करने वाला है, मस्ट बी लिबरेटेड, उसको भी आज़ादी, वो भी आज़ाद नहीं है। Just surely as the oppressed, जैसे कि जिस पे अत्याचार किया गया वो आज़ाद नहीं है, इसी तरीके से जिसने अत्याचार किया, जो ऑपरेसर है, वो भी आज़ाद नहीं है। A man who takes away another man's freedom, a man एक व्यक्ति, who takes away another man freedom, जो दूसरे व्यक्ति की आज़ादी ले, is a prisoner of hatred. वो क्या है? प्रिजनर ऑफ हेटर्ड है, इसको याद रखेंगे। He is madness, I am not truly free if I am taking away someone else freedom. अब यहाँ पर नेल्सन मंडेला बोल रहे हैं, I am not truly free, मैं भी सच में फ्री नहीं हूँ। If I am taking away someone else freedom, यदि मैं किसी और व्यक्ति की फ्रीडम को छीनता हूँ। Just as surely I am not free when my freedom is taken away, बिल्कुल ऐसे ही मैं फ्री नहीं हूँ जब मेरी फ्रीडम को मुझसे छीन लिया जाए। The oppressed and the oppressor alike are robbed of their humanity. ना ही मतलब अत्याचार करने वाला फ्री है और ना ही अत्याचारी फ्री है। यही था इस चैप्टर में, तो I hope सभी को क्लियर होगा। तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। आता है वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए bye, take care, see you.